हालो नर्शिंग ओफिसर वेलकम टू माई यूटूब चैनल एस पी चोज़दी नर्शिंग ओफिसर फ्रेंट्स जैसे कि अपन ने है कल आपको बताए था कि सेंट्रल डिजर्व फॉलिस पोर सियार फियफ का जो सब इंस्पेक्टर यानि स्टाफ नर्स का अपना जो फोर्म रहने वाला है और कमी है वेकेंसी आती है इनकी तो अल्मॉस्ट बहुत सारे न्यू ही हैं जो फॉर्म फिल करते हैं तो उनके लिए यह बेनिफिश है नोले माला है अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो ब्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेन लाइक फिजिकल स्टेंडर्ड टेस्ट होगा पहले तो उसके अंदर हाइट चेस्ट और वेट आपका मेजर किया जाएगा उसके बाद पीटी होगा फिजिकल एफिसेंशी टेस्ट होगा जिसको आपको नॉर्मल और क्राइटरिया फॉलो करवा कि आपको है एडमिट कार्ड अगर आप physical fitness हो तो आपको eligible माना जाएगा exam के लिए ओके तो चलिए friends इस वीडियो को अपन स्टार्ट कर लेते हैं कि form कैसे बरना है आपको step by step अगर print अभी form का नहीं निकला है तो कल morning के अंदर CRPF का syllabus है उसके लिए अपने वीडियो upload किया था उसके description box के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ से आपको है वो लिंक से form डाउनलोड करके है अपने वीडियो के साथ मा जाना साथ में वीडियो देखते रहना पोज करते रहना और अपने form को वैसा का वैसा exact फिल करते रहना नहीं तो friends आपको पता है CRFF ने notice के अंदर साफ साफ लिकर रखा है अगर आपने एक भी mistake किया form के अंदर तो आपका form without any information कोई भी जानकरी दिये भी ना आपका form cancel कर दे जाएगा आप सोचोगे यार मैंने form बराता form वापिस उसका feedback क्यों नहीं आएगा तो आपको अगर इस चीज से बचना है malpractice ये गलती से बचना है तो आपको है इस वीडियो को देखना पड़ेगा वीडियो जादा से जादा 15 मिनिट का हो सकता है 15 मिनिट आपके जादा नहीं होंगे क्योंकि आपके बविश्या का सवाल है तो चले वीडियो को अपन है जो start का लेते हैं बिना time कराब करें तो फ्रेंट इस वीडियो को फस्ट से अपन देखते हैं कि क्या इसके अंदर मांगा है तो फ्रेंट ये वीडियो देख सकते है आप सेंटर बीजो पृंप का ये अपना आगया है form के print आपको निकाल लेने है form के दो या तीन print है तो इसको fill कैसे करना है पहले तो सबसे पहले यह देखना है details to be filled in block letter आपको block letter के अंदर four way form को fill करना है ओके और block letter भी एकदम clear language के अंदर अने चाहिए जोंकि friends आगे पिछे अगर कुछ भी language आपकी सही नहीं है तो किसी दूसर उनका ओके तो वह अपनी responsibility हो जाती है अगर अपने को अपना काम द्यान से करना है तो करना ही होगा और खुद के लिए में सही नहीं है कि शूर से आप form fill कर वा लेना capital letter के अंदर आपको पूरे form को fill करना है चलिए बात कर लेते हैं यहां आपको अपनी photo लगा देनी है sony सी आपकी जो है बड़ी ऐसी photo लगा देना जो की password size है इसके बाद है आपको यहां एक number column में देख सकते हो मैं फ्रेंड मार्क करता जाओं और बोलता जाओं यहां लिख नहीं सकता आप जो यह द्यान रख लेना तो post applied for किस post के लिए आप apply कर रहे हो वो इसके अंदर आपको ल लिखना नहीं यहिए आप यहां पर देख सकते हो अपने सब boxes आ नसिये दौमर पर आफ़ी एक बड़ी करना प्रेंड तैम प्रेंट्स अपने बहुत वीडियो लेंटी हो जाएगा फिर आप यह वीडियो को इंटरस्टेड नहीं बनाओगे देखोगी नहीं तो ओके तो यह आप यह आप यह नाम लिख देना है और ग्रूप लिख देना है ग्रूप नहीं लिखो तो भी चलेगा कोड जरूर लिख नर्सिंग ऑफिसर स्टाफ नर्स के और यहाँ पे स्टाफ नर्स लिख देना ओके उसके बाद क्या करना है यहाँ पे ऐग्जैमनेशन सेंटर दो चूज करने हैं जो आपको ऐचसे लगए कि मेरे जाने आने में ब मेंगोई सहौलियत रहेगी और मेरे पास में रहता है वो प्रीयागराज है अज्मेर, नागपूर है मुझाफपूर है और पालिमपूरा है तो यह फ्रेंट्स यहां पर सेंटर रहने वाले exam के आपको आपनी सहलित के इसाब से है दो exam सेंटर चूज कर लेना है नियर फर्स्ट बाई 7th number के अंदर gender लिख देना है male female और 7th number के अंदर mobile number लिख देना है और 9th number के अंदर email address लिख देना है यह आपकी general information है mobile number email ID है आपका activate रहना चाहिए खुद के बास रहना चाहिए अगर कोई message कुछ information आती है अगर आप ध्यान नहीं देते हो तो आपकी खुद की जम्यतार रहने होंगे गर government employer नहीं हो तो इनको आप रहनेगे देना इसके अंदर no लिख देना खाली इसको रख देना अगर गवर्मेंट certificate है आपका कौन से state का रहने वाला है वो आपको इसके अंदर mention कर देना है कि मेरा domential है पंजाब है रियाना है रास्तान है यूपी है यह आपको mention कर देना है ओके 17 नमबर के अंदर देदे रखा है name of the particular area of region for claiming extended time तो friends आपको कौन से area के अंदर कौन से region के अंदर कहां आप रह रहे हो तो उसका आपको कितने time से रह रहे हो वो आपको यहां पे mention करना होगा और 18 नमबर जा कोलम है इसके अंदर आपको height खुद की measure कर लेनी है इंचे टेप से गर पे और आपको centimeter सेंडिमेटर के अंदर लिख देनी है कि मेरी इतनी सेंडिमेटर हाइट है 19 यह नमबर का जो option है यह not applicable for female candidate यह female candidate इसको नहीं बरेंगे इसके अंदर blank छोड़ दें या फिर ऐसे marking कर दें female candidate के लिए है यह बिल्कुल से allow नहीं है और male candidate के लिए है इसको है expanded और unexpanded इसके अंदर आपको करना क्या है इसके अंदर आपको chest को पहले तो normal chest circumference जैसे बच्चों का measure करते हैं वैसे अपना chest circumference measure कर लेना है और उसको लिख देना है इसके अंदर उसके बाद आपको है inflat करना है यानि expand करना है chest फुलानी है उसके बाद होता है 90 आपको दोनों इसके अंदर mention कर देने हैं आपको है अगर age के अंदर relaxation चीए तो आपको इसके अंदर है यहां पर yes कर देना होगा अगर height के अंदर relaxation चीए तो इसके अंदर yes कर देना नहीं तो no कर देना अगर age के अंदर relaxation चीए तो यहां पे एस देना यहां पे नो कर देना अब यह आपको दिכा देते हैं कि age और height के अंदर relaxation करने है तो कैसे कैसे यहां पे मिलने वाला है तो यहां आप देख सकते हो पहले height के relaxation आपको दिखा देते हैं यह आप देख लिजिए अगर आप इन चीजों से belong करते हो, travel area है और इनमें से कैसी भी area से आप belong करते हो, तो आपको ये male के लिए और ये female के लिए आपको criteria, आपको इतना relaxation इसके लिए height के लिए मिल सकता है, अब बता देते हैं कि age के लिए relaxation मिलना था वो age के लिए relaxation मिलेगा वो कितना रहने वाला है तो यहां पर फ्रेंट्स age का relaxation इस नहीं दे रखा है, आपको सब कुछ यहां पर मिल जागा फ्रेंट्स टैंसर नहीं बिलकुल से नहीं लेना है फ्री हो आप, तो जनरल वालों के लिए कुछ नहीं है, C वालों के लिए 5 साल है अश्टी वालों के लिए 5 साल है OBC वालों के लिए 3 साल है, एक सर्विसमें के लिए 3 साल है यह आपकी है, अपने ग्रूप B की बात कर रहे हैं अपनी काम की चीज़ है, नर्स टाफ, नर्स वाली तो आप इसको पोज कर दिया है, मैंने रोक दिया है वीडियो का, आप इसके अंदर देखके है अगर आपको एज सही है, कि मेरी एज है ज़्यादा हो गई है नॉर्मल एज से, तो आप इस वीडियो के अंदर देखके है आपकी गिटेगरी साब से आप एज रिलेक्सेशन जो है ले सकते हो, उके, उसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद आपको ये एज और हाइट रिलेक्सेशन अगर येस या नो करके आपको छोड़ देना है, डिपेंडेंट फेमिली मेंबरी ये फ्रेंड्स जो है, 1914 के अंदर जो दंगी होई थे तो उसके अंदर इनवल्ट है या नही वोओ आपको यहां पर मेंसन करदेना है अगर आप है 181818 से लेकर 1989 तक अगर जमू कसमीर के अंदर रहे हो, परसनल एर्गनेशन डोमेंशियल अगर आपने जमू कसमीर को बनाया है तो वो आपको मैंसिन कर देना है यहां पे और यह एक्सर्वीसमें अगर हो वेदर एक्सर्वीसमें है तो येस कर देना है यहां पे नहीं तो नो कर देना है अगर येस करोगे तो आपको कब जोइन किया और कब इसको सर्वीस को आपने छोड़ा और कितने टाइम कि passing years लगाओगे, कितने, कौन से year में pass की, कौन सा school था, कौन सा board लगा था, और mark street के उपर, फिर टोप के उपर है serial number आते है, mark street के, या फिर lower line, left side में आएंगे, या फिर upper side में, left side के अंदर यहां पे आने वाले हैं, वो आपको serial to same, exactly, यह जो है the swing का बता है, ऐसे ही आपको इसका form fill कर देना है, अगर आपके पास experience है, तो experience इस column के अंदर आप fill कर सकते हो, आपको है postal address of conference, इसका जो है इसका coordination आपको जो मान के चलो अगर आपके पास कोई dark, अगर बेज़े CRPF वाले, तो आपको पास easily पहुंच आए, तो आपको dark का address लगाना है, आपको proper है, आपकी location के हिसाब से कौन सा dark गर आपके पास में लगता है, उसका address लगा देना है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको खुद का permanent address लग देना है, आप कहां रहते हो, यहां पर आदरकर लगा देना है, next 27 नमर के अंदर, तो 28 नमर का है, अगर आपके परती कोई criminal civil case हुआ है, या नहीं है, mention करना है, अगर क्योई case बगएरा हुआ है, आपके पास criminal का या आप से, तो yes कर देना है, नहीं हुई है, yes या no कर देना है, आपको कभी police ने arrest किया है, नहीं किया है, ये yes या no कर देना है, और आपको है, court के अंदर कोई case pending है या नहीं है, ये इसके अंदर है, आपको mention कर देना है, yes या no इसके अंदर कर देना है, friends एक बात ध्यान रखना है, अगर इन में से किसी भी information को आप गल्थ फिल करते हो तो आपके परती बहुत बड़ा legal action CRP पूटा सकती है आपको जो information देनी है पूरी correct देनी है उके उसके बाद मैं बात आती है फ्रेंट्स ये वाली कि DD के सर DD कैसे बनवाना है क्या करवाना है फ्रेंट्स एक तो है इंडियन postal order हो होगा आई पी ओ ओके इंडियन postal order और ये वीडियो होता है फ्रेंड्स बैंक ड्राफ्ट या फिर आपको बैंक से ड्राफ्ट बनाना है आपकी फीस का बनाना ही कितनी फीस है वह आप वहां पे पहले अपने वीडियो बनाया है उसके अंदर बता दिया है कौन सी के टेगरी होगी आपको आई पी ओ की इंडियन postal order की इमेज देख ली है इस इमेज के अंदर जो मैंने मार्क करके रखा है ये मार्क वाली जो नमबर है ऐसे आपको है इंडियन postal order से अगर आप ड्राफ्ट बनवाते हो तो ऐसे नमबर आएंगे उसके नीचे वह आपको यहां पे mention कर देने होंगे उके उसके बाद आपको क्या करना होगा उसके बाद आपने कब यह बनवाया उसकी date लिख देनी है और कितनी पैसों का बनवाया कितनी amount का बनवाया वो यहां पे mention कर देना है उके तो आसा करते हैं समझ आ गया होगा उसके बाद आपको अगर आप bank से बनाते ह बना सकते हो या बना सकते हो आपको पूरा मेंशन कर देना है वीट इमेज मैंने आपको समझा दिया है और आपको फिर क्या करना है इसके अंदर आपको है अपने अच्छे से स्थाक्सर कर देने हैं साइन सिगनेट्चर कर देने हैं जो कि अगर एप्लिकेशन होती है तो बीदा किशी इंफोर्मेशन के रिजैक्ट कर देजाएगा मैंने आपको पहले ही बताया था फॉर्म के अंदर बिल्कुल से अगर आपने माइनूट सी क्रेक्शन हो गया तो आप आप को है फूर्म को के फिल कर के अपने को क्या कर देना है ऍसको को है फूरा फिल कर के अपनेÃ Garrett है यहां पे place लिग देना है कहा से आप हो और कितनी तारीकों वर्म द्रे लगा दे नहीं है यह पर फिर signature कर देने है यहां प्र फिर इंटर कर देने है अगर in signature will be rejected अपके stead कर दिया जाएगा उसके दौन है ये friends form certificates of service personal अगर defense के अंदर हो आफ तो उसके अंदर है उनको ये requirement होगी ये बरके है अपने को signature उसका command अधिकारी जो officer होता है उसकी seal बगराय लगवानी है और ये ये है undertaking to begin service man के लिए ये चीज रहने वाली है कि आपने है कब जोइनिंग की कब छोड़ा कितना टाइम तक की कौन से डिपाटमेंट के अंदर थे का थे डेट क्या है और सिगनेटर कर देने हैं यह एक सर्विस मनेवान के लिए है यह स्थी के टिगरी वालों के लिए रहने वाला है इसका कास्ट का कुछ है तो इसके अंदर है साइन करके दिजिजिनेचन जो ओफिसर होता है उससे शील वगेरा लगा देनी है ओके तो इसके अंदर है उनके लिए यह कास्ट सर्टिफिकेट का कुछ मेंसिन करना है यह अभी आपको कुछ नहीं करना होगा यह तो ऐसे देर रखा है फ्रेंटस आपको जब आपको बुलाया जाए रख करना है यह आपको फिल करके डिस्ट्रिक जो है मजी स्टेट या डिप्टी कमिस्नर है इससे आपको साइन कर्वाकी डेट पगारा सब डलवाकर इसको रेड़ी कर थखना है अगださい यह नौन क्यूंनट लेटर है इसको आपको फिल करना है इसके साथ में यांपको अगर आपको चेस्ट के अंदर हाइट के अंदर मेजरमेंट में Finger mund लिया है आपने मान के चलो मैंने आपको पहले बताया था कि आपकी चेस्ट कमर एडिया यह यह आपको ड्लैक्स लिए चाहिए ऊस एडियक का प् महां कि जाके बता है और आपने एज डिलेक्सेशन लिया है तो आपको यह फॉर्म है फिल अप करना होगा ओके जो की सिगनेटर करने होगा है डिस्टिक मजिस्टेट के यह अप सब डिविजनल जो मजिस्टेट है तसीलदार है उनके यहां पर साइन करवाने होगे आपको डेट पलेस वगरा लि अगर अगर आपको है फ्रेंट्स इसमें क्या होता है अगर आप वीक हो अगर मतलब घर से इंकम की आपकी बिल्कुल कम है तो इस कंडिशन के अंदर आप यह फिल कर सकते हो जिसके अंदर आपको मेंशन करना होगा आपका घर का एरिया है कितने स्कारी फिट का है आपको जहां पर रह रहे हो कितने गज़ का है यह आपको इसके अंदर मेंशन करके यहां सिगनेटर सील करवा लेनी है ओफिसर की सब कुछ यहां पे आपको खुद की फास्वर्ट साइज फोटो लगा देनी है जो कि यहां पे मेंशन कर रहा है यह आपको इसके अंदर सब मेंशन करके आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाता है ओके फ्रेंट तो आज जो है आज की डेट से यह फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं तो आसा करते हैं आपको है अच्छे से पूरी information है, समझ आ गई होगी friends, अगर पूरी information आपको समझ आ गई है, तो please वीडियो का like, share and subscribe कर देज़ा कि दो भी friends है, जिसने भी form apply करना है उनको सब को इस चीज़ का benefit मिल सके अगर फिर भी कोई query हो तो आप इस वीडियो के comment box के अंदर हमें लिख सकते हो friends, एक बात का ध्यान रहे कि आपको जो है, जो demand draft बेरा बनाना है, उसका address के बारे में अगर नहीं पता है, तो वो भी आपको है, अभी बता देते हैं, जैसे कि अपने बताया था 27 number page के उपर, कि आपको जो है ये DD बनवानी है, ओके, ये DD बनवानी है, तो इसको आते हैं, तो इसके अंदर friends, आपको ये दे रखा है, friends, आपको fees विगरा भी दे रखिये, यहाँ पर ये चीज़ देख सकते हैं, ओके, ये चीज़ देख सकते हो, जिसके अंदर लिख रखा है, group B के अंदर आप आ रहे हो, तो 200 रुपए आपकी fees रहने वाली है, और अगर group C के अंदर हो, तो 100 रुपए, अपनी 200 रुपए वाली है, friends, शिद्धी बाती है, और अगर आप है, belong करते हो, SC, ST केटेगरी से, ट्राइबेज एरिया, and female candidate हो, तो आपको कोई fees की requirement बिलकुल से नहीं रहने वाली है, इस वीडियो, आप जो वीडियो को मैंने रोक दिया है, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो, ओके, उसके बाद आपको है, करना क्या है, इसके अंदर दे रखा है, इंडियन पॉस्टल तो वो आपको यहां पे general information दे रखी है, यह इतना आपको यह address जो है, डिडी और इंडियन पॉस्टल ओर है, वो इस नाम पे आपको fees pay करनी होगी, और इसके लिए, ओके, और आपको बरके, इसको है इंडियन पॉस्टल ओर्डर को, और इसके नंबर तो वहां लगा देने हैं, उस फोर्म के अंदर, उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहां पे आपको नंबर फिल बगेरा करने के बाद में, आप इस फोर्म को है, कहां फिल करोगे, यह आपको बटा देते हैं, कि फिल का करके, बेजना का है, तो इसके लिए, फ्रेंड्स आपको बता देते हैं, कहां बेजना होगा इस फोर्म को, यह आप दे सकते सकते हो फ्रेंड्स, इसके अंदर, अच्छे से, यहां आपको संट्रल इजिरू आपका form फिल करके अच्छे से बेज देना है यह address है थे लिक जो लिफापा लेते हो उसके उपर exact साफ साफ clean एक दम सही लिखा होना चाहिए अगर कोई variation होता है language के अंदर या साफ नहीं लिखते हो तो आपका form बीच में अटक सकता है अगर आपको यह चीए कि वही सर इसको form फिल करने के बाद में हम में पता कैसे चलेगा हमारा form यहां पे पहुंचा या नहीं पहुंचा क्योंकि online होता है तो अपने को submit होने के बाद पता चल जाता है अगर आपको ऐसी query है तो अपने है इसके उपर एक वीडियो बना देंगे जिससे कि आप speed post जिए रिशिप्ट लोगे उस रिशिप्ट के थरू आप चेक कर सकते हैं आपका form कहां तक पहुंचा है जैसे अपने train चेक करते हैं कि यह train यहां तक पहुंची है तो हलांकी जरूरत नहीं पढ़नी चीए मेरी साबसे अगर जरूरत पढ़ती है कि सर हमें चेक करना है कैसे form कहां पहुंचा है तो हैं हमाँ आप कॉमेंट कर दीजिए हम आपको एक वीडियो बना के उसके अंदर बता देंगे अगर इससे बाद में आगर फॉम वहां पहुंचता है तो आपका फॉम बिना किसी इंपॉमेशन के फिर से कैंसल करने की बात आ रही है और कैंसल कर दिया जाएगा ओके तो यह था फ्रेंट साथ का वीडियो कैसा लगा प्लीज लाइक से एंड सिस्क्राइब कर दीजिए अपने दोस्तों को भी सेर कर दीजिए